जब बातचीत होगी तब देखा जाएगा ये महागठबंधन में क्या होता है। अभी तो कुछ बातचीत हुई नहीं है।
मुझे नहीं लगता कि कोई घमासान जैसी कोई स्थिति है। और इन्होंने शुरू में ही जो बातें कही कि लालू जी ने तो खुद ही कहा जब आए थे वो कि वो कांग्रेस को भी सीटें देना चाहते हैं पाँच छः जो भी। तो घमासान आपको कहाँ दिखाई पड़ रहा है?
तो सवाल तो उठ रहे हैं ना, कांग्रेस पहले अपना
तो सवाल कहाँ से? ये live cities के कार्यालय से?
ये राजद राजद के राजद के ही नेता उठा रहे हैं।
के लोगों के यहाँ से? भाई तो राजद में लालू जी से बड़ा कौन नेता है? आप ही बता दीजिए ना मुझको।
हो सकता है हमको उनकी ज़रूरत ज़्यादा हो, मेरा कम हो, लेकिन दोनों को ज़रूरत है एक दूसरे की।
ये तो जब बात होगी राष्ट्रीय जनता दल से औपचारिक तौर पर तो वहाँ कोई डिस्कशन होगा ना। ये प्रेस को बताने की बात थोड़ी है।
तो ये live cities थोड़ी सवाल उठा रहा है सर, ये तो राजद ही उठा रहा है।
ये live cities ही पूछ रहा है अभी हमसे, तो हम तो live cities का ही बात करेंगे ना।
नहीं, आपसे लालू प्रसाद यादव जी की बातचीत इधर हुई है।
बताइए। हाँ, तीन दिन पहले भी हुई थी।
अच्छा। नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, बिहार में शराबबंदी है, पर जिस तरीके से जहरीली शराब से लगातार मौत के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, अब तो एनडीए खेमे पर सवाल उठने लगा है। बीजेपी लगातार सवाल उठा रही है। जीतन राम मांझी ने तो यहाँ तक कह दिया है कि बिहार में शराबबंदी कानून खत्म होना चाहिए। और दूसरे तरफ अगर हम बात करें बिहार की सियासत की, तो महागठबंधन और एनडीए दोनों ही खेमे में घमासान मचा है। देखिए, अभी हम अजीत शर्मा जी के आवास पर हैं और कांग्रेस के तमाम दिग्गज नेता जो हैं आज एक साथ बैठे हैं, विचार विमर्श कर रहे हैं। जहां एक तरफ अजीत शर्मा जी हैं, दूसरे तरफ कांग्रेस के बिहार प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा जी हैं और अखिलेश सिंह अखिलेश सिंह जी हैं। तमाम बड़े चेहरे हैं। हम इनसे पहले जुड़ने की कोशिश करेंगे। मदन मोहन झा जी, महागठबंधन में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है?
नहीं, बिल्कुल ठीक है। अभी तो कुछ बात ही नहीं हुई है। अभी तो बिहार विधानसभा और विधान परिषद का हुआ है। हम लोग ने एक साथ बीजेपी के खिलाफ आवाज़ उठाया है। अभी तो चुनाव का घोषणा भी नहीं हुआ है। अपने अपने तरीके से लोग कर रहे हैं, हम लोग भी कर रहे हैं। जब बातचीत होगी तब देखा जाएगा ये महागठबंधन में क्या होता है। अभी तो कुछ बातचीत हुई नहीं है।
राजद तो कह रही है कि जिताऊ उम्मीदवार कांग्रेस के पास है ही नहीं।
नहीं, जिताऊ उम्मीदवार कैसे है? जिताऊ उम्मीदवार कौन है उसका तय तो वोटर न करेगा। पटना से बैठ के तो उसका आकलन नहीं किया जा सकता है। जब चुनाव लड़ेगा तब न कोई हारेगा या जीतेगा। तो हम लोग अपना अपने तरीके से, हम लोग भी हारने के लिए नहीं ना चुनाव लड़ेंगे। हम लोग को जब लगता है जो उपर्युक्त उम्मीदवार मजबूत है, चुनाव लड़ सकता है, तब हम लोग उसका आगे नाम बढ़ाते हैं। अभी जब बातचीत होगी तब हम लोग नाम बताएंगे। अभी कैसे समझ गए उम्मीदवार नहीं है? उम्मीद
सीपीआई सीपीआई दो सीटों पर दावा ठोक रही, बेगूसराय और भागलपुर। वहीं राजद जो है वो कई नामों का चयन भी कर चुकी है, हरी झंडी भी कई उम्मीदवारों को
नहीं, वो आप लोग के माध्यम से मिला है।
हम्म।
और जब आधिकारिक घोषणा होती है तो या तो मान लीजिए हमारे सम्माननीय लालू यादव जी करें, तेजस्वी जी करें, जगता बाबू करें, तो हम लोग समझेंगे घोषणा हो गया।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमको तो नहीं लगता है कि ऐसा कोई हम लोग ने कोई समाचार पत्र में ऐसा कोई न्यूज़ देखा है।
हम्म।
तो किसी भी हम लोग भी अपने कैंडिडेट को बोलते हैं जहां आप तैयारी कीजिए, लेकिन टिकट का उनको एश्योर्ड नहीं करते।
हम्म।
तैयारी तो जो आदमी चुनाव लड़ना चाहेगा वो अपने हिसाब से तैयारी करेंगे, चाहे वो नेता कहें या चाहे वो अपने मन से करें।
कितने कितने अगर महागठबंधन के साथ अगर आप लोग जाते हैं तो कितने सीटों पर कांग्रेस जो है इस बार दावेदारी ठोकेगी?
नहीं, दावेदारी हम लोग, हम राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद जी ने आकर के कहा था जो छः सात सीट पर कांग्रेस पार्टी लड़ेगी।
जी। हम्म। हम्म।
आप लोग ने भी देखा होगा।
जी।
हम लोग कोई ऐसा नहीं, ऐसा डिमांड नहीं कर रहे हैं जो कि अप्रासंगिक लगे।
हम्म।
तो जब हम लोग को बात होगी तब हम लोग अपनी संख्या बताएंगे, कैंडिडेट बताएंगे, जो भी होगा उस पर डिस्कस करेंगे। अभी तक उस पर कोई बातचीत नहीं हुई है, इसलिए क्षेत्र का हो या कैंडिडेट का हो, हम लोग आपस में जितने हमारे वरिष्ठ नेतागण हैं सबों से विचार विमर्श कर रहे हैं कि कहाँ हम लोग बढ़िया से लड़ सकते हैं। वो हम लोग अगर वो परिस्थिति आएगी तो हम लोग सूची देंगे।
अच्छा, राजद का ये कहना मदन मोहन झा जी कि बिहार विधानसभा चुनाव को भी देख लिया, खामियाजा भुगतने को मिला महागठबंधन को, उपचुनाव में भी कांग्रेस की ताकत दिख गई, ऐसे में ज़्यादा सीटें देकर हम फिर से खामियाजा भुगतना नहीं चाहते।
नहीं, हम कोई ऐसी बात नहीं, पीछे की बात को लाना नहीं चाहते हैं। जब कोई भी आदमी कमज़ोर होता है तब अपना गठबंधन की बात सोचता है।
जी।
और अगर मान लीजिए जिस दिन उनको भी बुझाएगा जब अकेले सक्षम हैं तो वो दिन वो अकेले लड़ेंगे।
हम्म।
हो सकता है मेरा अलायंस रहे ऊपर में, लेकिन जिस दल को भी यह चीज़ का आभास होगा जो हम अकेले काफ़ी हैं राजनीति में, वो अकेले लड़ जाएगा। हो सकता है हमको उनकी ज़रूरत ज़्यादा हो, मेरा कम हो, लेकिन दोनों को ज़रूरत है एक दूसरे की।
हम्म।
मैं जो मन महसूस करता हूँ, अब कोई भी आदमी कहीं भी आप देखिएगा, बड़ा से बड़ा दल अलायंस करता है, बीजेपी इतना बड़ा सीट जीत के आया है, उसको नहीं पार्टनर की ज़रूरत होती है।
हम्म।
उसको भी लगता है हम इक्यावन परसेंट नहीं है, पैंतालीस हैं, तो छः परसेंट के लिए आदमी खोजता है। तो उनको भी अगर जिस दिन लड़ जाएगा हम इक्यावन अकेले हैं, तो हो सकता है वो अकेले लड़ जाए।
अखिलेश सिंह जी भी हैं, बड़े नेता हैं, कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं, इनसे हम बात करेंगे और सांसद भी हैं राज्यसभा, इनसे बात करेंगे। सर, जिस तरीके से बिहार विधानसभा चुनाव हो या उपचुनाव हो और अभी बिहार विधान परिषद का चुनाव होने जा रहा है, जिस तरीके से चुनाव से पहले ही महागठबंधन में घमासान देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं बिहार विधानसभा का चुनाव हुआ था तो महागठबंधन में कई अन्य दल भी थे जो जिन्होंने महागठबंधन का दामन छोड़ा था, और एक बार बिहार परिषद, बिहार विधान परिषद का चुनाव हो रहा है, फिर से एक बार घमासान देखने को मिल रहा है, तो ये नाम का महागठबंधन रह गया या महागठबंधन है भी?
नहीं, ऐसे तो अध्यक्ष जी ने आपको विस्तार से सारी बातें बताई। मुझे नहीं लगता कि कोई घमासान जैसी कोई स्थिति है।
हम्म।
और इन्होंने शुरू में ही जो बातें कही कि लालू जी ने तो खुद ही कहा जब आए थे वो और दिल्ली लौट रहे थे तो प्रेस के लोगों ने पूछा था कि वो कांग्रेस को भी सीटें देना चाहते हैं पाँच छः जो भी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब राजद तो चाहती है, उनसे बड़ा लीडर तो कोई है नहीं राष्ट्रीय जनता दल में।
हम्म।
तो घमासान आपको कहाँ दिखाई पड़ रहा है?
तो सवाल तो उठ रहे हैं ना, कांग्रेस पहले अपना
तो सवाल कहाँ से? ये Live Cities के कार्यालय से, प्रेस के लोगों के यहाँ से।
नहीं नहीं, ये राजद, राजद के, राजद के ही नेता उठा रहे हैं,
भाई तो राजद में लालू जी से बड़ा कौन नेता है, आप ही बता दीजिए ना मुझको। वो राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष हैं।
पर अभी इधर, इधर तो लालू यादव का बयान नहीं आया।
नहीं, एक महीना पहले तो आया था, तो हम लोग तो उसी बयान को मानेंगे।
हम्म। अच्छा।
जब तक बातचीत हो नहीं जाए <clears throat> तब तक कैसे ये बात करें कि गठबंधन में लड़ाई हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, ऐसी कोई बात है नहीं।
हम्म। अच्छा, ये सवाल खड़े करना कि पहले कांग्रेस उम्मीदवार दिखाए सी, उसके बाद फिर तय किया जाएगा कि उनको दिया जाएगा वो।
तो ये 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 भी हम लोग Live Cities से और प्रेस से को बताएंगे। ये तो जब बात होगी राष्ट्रीय जनता दल से औपचारिक तौर पर, तो वहाँ कोई डिस्कशन होगा ना।
हम्म।
ये अब प्रेस को बताने की बात थोड़ी है।
तो ये Live Cities थोड़ी सवाल उठा रहा है सर, ये तो राजद ही उठा रहा है।
ये Live Cities ही पूछ रहा है अभी हमसे, तो हम तो Live Cities का ही बात करेंगे ना।
अच्छा।
जो सवाल हमसे करेगा हम तो उसी की बात करेंगे।
हम्म।
हम, मेरा तो कोई झगड़ा है नहीं।
हम्म।
लालू जी आदरणीय हैं हम लोगों के लिए, और वो खुद जब बयान दिए हैं तो ये तो फिर वही बोल सकते हैं ना कि नहीं अब अब हम नहीं देना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, इधर, इधर बात हुई है?
लालू जी एक महीना, मेरी तो बात हुई है, उन्होंने तो नहीं कभी मना किया।
नहीं, आपसे लालू प्रसाद यादव जी की बातचीत इधर हुई है?
बताइए ना। हाँ, तीन दिन पहले भी हुई थी।
अच्छा।
तो ऐसी कोई बात नहीं है।
हम्म।
और लालू जी सर्वमान्य नेता हैं उस दल के, वो अध्यक्ष हैं, वो कुछ कहें तो उस तब कोई बात हो सकती है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, बिहार में शराबबंदी है और जिस तरीके से जहरीली शराब से मौतें हो रही हैं, अब तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले में भी बारह लोगों की जानें जा चुकी है। सर, कैसे देख रहे हैं बिहार में क्या शराबबंदी ऐसे में सफल है?
नहीं, मुख्यमंत्री जी अभी बीमार हैं, मैं कोई कड़वी बात नहीं बोलना चाहता।
जी।
हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि पहले जल्दी स्वस्थ हो जाएं और स्वस्थ होके शराबबंदी की समीक्षा करें।
जी। हम्म। हम्म।
इससे नुकसान के अलावा स्टेट एक्सचेकर को नुकसान हुआ है और एक पैरेलल इकोनॉमी खड़ी हो गई बिहार में।
हम्म। अच्छा। हम्म।
पूरा उनका शासन प्रशासन का लोग मिला हुआ है इस धंधे में, या गोरख धंधा इसको बोलिए, इसको तुरंत समीक्षा करके समाप्त करना चाहिए।
अच्छा,
अगर इसी तरह की शराबबंदी है तो इससे अच्छा है कि उनको ये वापस लेना चाहिए।
यानी जीतन मांझी ने जिस तरीके का बयान दिया है कि शराबबंदी कानून जो है सो खत्म कर देना चाहिए, कांग्रेस या आप समझ
अब हम पर्सनल बात बोल रहे हैं, आप दूसरे की बात को क्यों हमसे जोड़ रहे हैं?
हम्म,
हम, हम मेरी जो राय थी मैंने कह दी।
यानी शराबबंदी कानून खत्म होना चाहिए। अखिलेश
बिल्कुल, और क्या इस तरह का शराबबंदी अगर करना है, सर, शराबबंदी भी है और हर जगह शराब उपलब्ध भी है।
हम्म,
जब शराबबंदी नहीं थी तो लोगों को शराब लेने के लिए दुकान पर खड़ा होकर लाइन लगा के लोग शराब लेता था। आज तो आपको शराब चाहिए तो आपके घर पे पहुंच जा रहा है। तो ऐसा शराबबंदी का फ़ायदा क्या है? लोग मर रहे हैं नकली शराब से, हज़ारों लोग से ज़्यादा लोग मर गए।
चलिए अजीत शर्मा जी हैं, इनसे बात करेंगे। क्या लगता है समाज में कई बदलाव आए हैं शराबबंदी से?
बदलाव यही आया कि जो मौतें हो रही हैं सरकार जिम्मेदार है, जो जितने यहाँ पर आला अधिकारी हैं सब जिम्मेदार हैं। मौत किसी की हो रही है और शराबबंदी है ही नहीं। शराबबंदी करना है तो समीक्षा करके खूब बढ़िया तरीके से करिए, हंड्रेड परसेंट बंदी करिए, और जब तक आपके आला अधिकारी नहीं कंट्रोल करेंगे तब तक शराबबंदी लागू होगा नहीं।
तो मतलब बिहार में शराबबंदी को लेकर जेडीयू जिस तरीके से अपना पीठ थपथपाती है, क्या लगता है कि बड़े अधिकारियों पर भी अब जवाबदेही तय होनी चाहिए तभी शराबबंदी बिहार में सफल होगी?
शराब आ कैसे रहा है? अगर बंदी है, हम लोग सदन में पारित किए हैं, सब सभी पार्टी थे, लेकिन आज तो उसके बीजेपी के भी अध्यक्ष ने कहा है कि समीक्षा होनी चाहिए। हम लोग भी, हम तो कई बार बोले हैं। और जब तक आला अधिकारी पर कार्रवाई नहीं करे, छोटे मोटे पदाधिकारियों पर कार्रवाई करके आपका शराबबंदी लागू नहीं हो पा रहा है। और ये मौतें जा रही हैं, जब शराब मिलता था तो लोग जहरीली शराब खरीदते नहीं थे, आखिर जहरीली शराब लोग खरीद क्यों रहे हैं? शराब आ रहा है, महंगी दाम पे बिक रहा है, तो समीक्षा करिए। बिल्कुल सब लोग कह रहे हैं कि समीक्षा करके हंड्रेड परसेंट शराबबंदी करिए, और नहीं कर सकते हैं तो मैंने पहले भी कहा कि दुगनी तिगुनी कीमत करके जो राजस्व आए उससे हर जिला में कल कारखाने खोल के युवकों को रोजगार दीजिए। युवक को रोजगार मिलेगा तो अपराध भी कम होगा, और इस शराब जो जहरीली शराब पी के मरा मौतें भी नहीं होंगी। इस मौत का जिम्मेदार सरकार को लेना चाहिए।
मतलब बीजेपी और जेडीयू में जो कुछ घमासान चल रहा है, क्या लगता है सर ऐसे में आ, सरकार जो है एनडीए की वो आगे तक बढ़ पाएगी?
ये तो उनका मामला है, लेकिन हमें भी लगता है कि जिस तरह से कोई बिहार में विकास नहीं हो रहा है और जिस तरह से बीजेपी और जदयू के लोग आपस में जो विचार बातें हो रही है, लगता है कि ये बिहार के हित में नहीं है, बिहार के विकास के हित में नहीं है।
तो आपने सुना तमाम कांग्रेस के दिग्गज नेता जो हैं वो एक साथ बैठे हैं। खैर live cities के साथ बने रहें, हम तमाम लेटेस्ट तस्वीरें लगातार अपडेट करते रहेंगे। कैमरा पर्सन राकेश के साथ मैं वसीम, live cities पटना।